नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रुचि, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel Taste Ka Pitara में। आज हम लोग राजस्थान की बहुत ही फेमस मिर्ची वड़े की रेसिपी बनाएंगे, लेकिन एकदम ट्रेडिशनल स्टाइल में नहीं बनाएंगे। इस वड़े की रेसिपी में हम थोड़ा सा ट्विस्ट डालेंगे, ये एकदम से अलग टेस्ट वाली मिर्ची की वड़े बनकर तैयार होंगे। तो इस ट्विस्ट को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। ये मिर्ची के बड़े बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं, मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ। अगर आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो बार-बार बनाने चाहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि मिर्ची वड़े में हमने थोड़ा सा ट्विस्ट डाला है, तो ट्विस्ट यही है कि हम मिर्ची वड़े के स्टफिंग को आलू की स्टफिंग नहीं रखेंगे, इसे हम थोड़ा सा चीज़ी स्टफिंग देंगे। चीज़ी स्टफिंग के लिए बनाएंगे चीज़ सॉस, जिसके लिए मैंने पैन में करीब 50 ग्राम Butter डाल दिया है। 50 ग्राम से एक्चुअली थोड़ा सा ज़्यादा ही है, करीब 60-70 ग्राम जितना होगा। इसके बाद हम Butter को मेल्ट होने देंगे। जब हमारा Butter मेल्ट हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक टेबल स्पून मैदा। चम्मच मैंने घर वाला इस्तेमाल किया है जो रेगुलर खाने पीने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन उसे मैंने अच्छे से भर लिया है। इसका मतलब वो करीब एक टेबल स्पून जितना होगा, अंदाज से बना रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा की ज़रूरत है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं मैदा, लेकिन एक टेबल स्पून मैदे से काफ़ी सारी चीज़ सॉस बन जाती है, जितना मेरे आज के काम के लिए इनफ होगी। मैदा डालने के बाद इसे धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए भूनना है, जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए या फिर ये भुन ना जाए। मैदा हमें बहुत ही धीमी आंच पर भूनना है, तेज़ आंच पर अगर आप मैदा भूनेंगे तो ये जलने लगेगा। मैदा हमारा भुन चुका है, इसके कलर से पता लग रहा है। इसे हमें जलाना नहीं है कि एकदम से लाल हो जाए, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक ही भूनना है। उसके बाद मैंने एक कप दूध लिया है, उसे हम पूरा एक बार में नहीं डालेंगे, आधा कप दूध डालेंगे और आधा अभी साइड में रखेंगे। अगर हमें ऐसा लगेगा कि और चाहिए तो हम डालेंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे। दूध डालने के बाद गैस को एकदम धीमी रखें और उसे तुरंत ही चलाने लगे, नहीं तो दूध डालने के बाद मैदे में गुठलियाँ पड़ सकती पड़ सकती हैं। मैं आपको एमएल में बताऊं तो करीब 300 एमएल दूध एक कप में आता है, जो मैंने कप इस्तेमाल किया था उसमें। और एक टेबल स्पून मैदे से चीज़ सॉस बनाने में करीब करीब इतना ही दूध लगेगा। अगर आप दो टेबल स्पून या तीन टेबल स्पून मैदे से चीज़ सॉस बनाना चाहते हो तो उस हिसाब से दूध की क्वांटिटी भी बढ़ा लें। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने धीमी आंच पर इसे थोड़ी देर के लिए पका लिया है और हमारा जो मैदे का मिक्स है वो गाढ़ा हो चुका है। तो जो हमने दूध बचा कर रखा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। हमें मैदे को अच्छे से पका लेना है जिससे कि ये कच्चा नहीं रहे, इसीलिए हम इसमें दोबारा दूध डाल रहे हैं, नहीं तो ये अच्छे क्वांटिटी में गाढ़ा हो चुका था। दूध डालने के बाद इसे फिर से धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे। थोड़ी देर में ही बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा होने लगता है, करीब एक से दो मिनट में ही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा होने लगता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच ऑरिगेनो फ्लेवरिंग के लिए, आधा छोटा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे।
इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चीज़। चीज़ मैंने यहाँ पर प्रोसेस चीज़ ली है जो करीब 100 ग्राम है, उसे मैंने ग्रेट करके ले लिया है। इसकी जगह पे आप मोज़रेला चीज़ या फिर स्लाइस चीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपकी जो इच्छा हो उस चीज़ का इस्तेमाल कर लें। चीज़ डालने के बाद इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। चीज़ डालने के बाद चीज़ सॉस काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी हमारी इंस्टेंटली। चीज़ डालने के बाद हमारा चीज़ सॉस बहुत ही जल्दी से एकदम से गाढ़ा हो जाता है। चीज़ सॉस हमारा काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसे उतार सकते हैं गैस से, क्योंकि ये ठंडा होगा तो और ज़्यादा गाढ़ा होगा। जैसे जैसे हमारी चीज़ ठंडी होगी और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। सबसे लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर को मिलाकर आप इसे उतार सकते हैं गैस से। ये खाने के लिए एकदम रेडी है, लेकिन मैं इसे स्टफिंग के रूप में इस्तेमाल करूँगी, इसलिए मैं एक कटोरी बॉयल्ड कॉर्न इसमें ऐड करूँगी और उसे भी अच्छे से इसके साथ एक मिनट के लिए पका लूँगी। कॉर्न डालने के बाद मैंने एक मिनट के लिए पका लिया है। चीज़ सॉस हमारा काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है, इसलिए हम गैस को बंद कर देंगे और इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप अगर चाहें तो इसे और भी गाढ़ा कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा थोड़ा तो गाढ़ा हो ही जाएगा। और अगर आपको और भी ज़्यादा गाढ़ा चाहिए इतने पतले में, अगर आपको स्टफ़ करने में दिक्कत हो रही है तो इसे आप थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में डाल सकते हैं, जिससे कि अच्छे से चिल्ड हो जाए और ठंडा होने पर ये अच्छे से गाढ़ा भी हो जाएगा। इसे हम फ्रिज में रख देते हैं जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए और थोड़ा गाढ़ा भी हो जाए। जब तक ये ठंडा और गाढ़ा होता है तब तक हम बाकी सारी तैयारियां कर लेते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर आधा किलो मोटी वाली मिर्च ले ली है, जिसे हम पकोड़े वाली मिर्च भी कहते हैं। अब आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसकी क्वांटिटी ले लें। इसके बाद मैंने इसे अच्छे से धोकर साइड में रख दिया था पहले ही। सबसे पहले हम इसके बीज को निकालेंगे। वैसे तो इसमें जो बीज होते हैं वो बहुत ज़्यादा तीखे नहीं होते हैं, लेकिन तो भी थोड़े तो तीखे होते हैं, इसलिए सबसे पहले हम इनका बीज निकाल कर अलग करेंगे। मिर्च के बीज निकालने के लिए सबसे पहले हम मिर्च के बीचों बीच एक चीरा लगाएंगे, ऊपर से लेके नीचे तक। ऊपर वाली स्किन ही हमें काटनी है, नीचे वाली स्किन नहीं काटनी है, कुछ इस तरह से, जिससे एक साइड से मिर्च खुल जाए और दूसरी साइड से बची रहे। उसके बाद एक चम्मच या फिर चाकू की मदद से उसके बीच आप स्क्रैच कर लें, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसी तरह से इसी तरह से हम अपने सारे मिर्च के बीज निकाल कर तैयार कर लेंगे। मैंने सारे मिर्च से उसके बीज निकाल कर अलग कर दिया है और मिर्च को एक बड़े से बोल में ले लिया है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक, करीब आधा छोटा चम्मच। नमक डालने के बाद मैं इसमें डालूंगी करीब दो से तीन टेबल स्पून सरसों का तेल। सरसों का तेल का जो फ्लेवर होता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे, इसलिए मैंने सरसों के तेल का मैरिनेशन किया। आप चाहें तो कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसे हाथ से अच्छे से मिर्च में मिलाएंगे, जिससे कि सारे मिर्च में अच्छे से तेल और नमक लग जाए। इसे अच्छे से हाथ से मिलाने के बाद इसे हम छोड़ देंगे 10 से 12 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए। जब तक ये मैरिनेट होता है तब तक हम चलिए बेसन का घोल बना लेते हैं।
बेसन का घोल बनाने के लिए मैंने दो कटोरी बेसन ले लिया है, क्योंकि मैं आधा किलो मिर्च के बड़े बना रही हूँ या पकौड़े बना रही हूँ, इसलिए मैंने दो कटोरी लिया है। अगर आप मिर्च कम ले रहे हो तो बेसन भी कम कर दें। मैंने ज़्यादा मिर्च ली है, इसलिए हमें ज़्यादा बेसन भी चाहिए। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट को, जिसे मैंने दरदरा कूट लिया है, तीन चम्मच। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद हम एक चम्मच अजवाइन को लेंगे, उसको दोनों हथेलियों के बीच में रख कर थोड़ा सा मसल लेंगे, जिससे कि उसका फ्लेवर अच्छे से आ जाए। इसके बाद हम बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बेसन का एक स्मूथ लम्स फ्री बैटर बनाकर तैयार करेंगे। बैटर बनाते वक्त पानी एक बार में सारा ना डाल दें, थोड़ा थोड़ा डालते रहें, नहीं तो बैटर हमारा बहुत ज़्यादा रनी हो सकता है और रनी बैटर हमें नहीं चाहिए। हमें बैटर चाहिए जो बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो और बहुत ज़्यादा मोटा भी ना हो। हमें मीडियम रनी बैटर चाहिए। मैंने बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। कुछ इसी कंसिस्टेंसी का बैटर हमें चाहिए। बहुत पतला रहने पर ये अच्छे से कोट नहीं होगा और बहुत ज़्यादा थिक रहने पर बहुत ही मोटी लेयर बेसन की हो जाएगी, जो खाने में अच्छा नहीं लगता। इसीलिए हमें थोड़ा सा मीडियम बैटर चाहिए। बेसन का घोल बनाने के बाद उसे हम साइड कर देंगे। उसके बाद एक मिर्ची लेंगे, उसमें हम अपना स्टफिंग भरना शुरू करेंगे। स्टफिंग को मैंने फ्रिज में रखा था, जिसे मैंने निकाल लिया है और वो काफ़ी ज़्यादा ठंडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ी भी हो चुकी है। इसे भरने के लिए मैंने एक छोटा सा चम्मच लिया है। उसी चम्मच से हम एक चम्मच स्टफिंग उठाएंगे और हर मिर्च में डालेंगे। बहुत ज़्यादा स्टफिंग नहीं डालनी है, नहीं तो जब हम इसे तलेंगे तो ये निकलने लग सकती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर साइड में स्लाइस चीज़ लिया है, इसे भी स्टफिंग के ऊपर लगा देंगे। इसे भी मिर्ची मिर्ची के अंदर थोड़ा सा स्टफ़ कर देंगे, जिससे कि ये और ज़्यादा चीज़ी हो जाए। मैंने इसीलिए बेसन में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले, क्योंकि ये थोड़ी सी चीज़ी बनने वाली थी और बहुत ज़्यादा मसाले डालने पर फिर मसालों का फ्लेवर ज़्यादा आता और चीज़ का कम आता है, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले। जो भी डाले हैं बहुत कम क्वांटिटी में डाले हैं। जैसे कि मैंने इस वाली मिर्च को भरा, जैसे कि आपने देखा, उसी तरह से हम अपनी सारी मिर्चों को भर कर तैयार कर लेंगे। इसी तरह से मैंने सारी मिर्च में स्टफिंग डाल दी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके बाद हम अब बड़े तलना शुरू करेंगे। हमारी मिर्च पकोड़ा या मिर्च बना ऑलमोस्ट रेडी है, अब सिर्फ तलना बाकी है। तलने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल डालकर गैस पे चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। बड़ों को तलने के लिए हमें मीडियम गर्म तेल चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ठंडा रहेगा तो चीज़ जल्दी से पिघलने लगेगी और हो सकता है बेसन से बाहर आने लगे, इसलिए इसे मीडियम गर्म करें। तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक मिर्च को लेंगे और उसे हम अच्छे से बेसन के घोल में कोट करेंगे।
मिर्च अच्छे से ढकी रहे, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि मैंने स्टफिंग में चीज़ सॉस का इस्तेमाल किया है तो हो सकता है साइड से निकलने लगे, इसलिए इसे अच्छे से कोट करें। उसके बाद हम इसे कढ़ाई में डायरेक्ट डाल देंगे तलने के लिए। ठीक इसी तरह से हम अपने सारे मिर्च को पहले से बेसन के घोल में डुबोएंगे, उसके बाद हम कढ़ाई में डालकर तलेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं तेल हमारा ना बहुत ज़्यादा गर्म है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा है। मीडियम गर्म तेल में हमें सारे वड़ों को तलना है। हमें इसे तब तक तलना है जब तक कि इस पर अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। थोड़ी देर तलने के बाद आप आंच को धीमे भी कर सकते हैं। मैंने एक बार में पाँच से छः मिर्च के वड़े तलने के लिए डाल दिए हैं। इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे। बीच-बीच में चलाते हुए दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पकाएंगे। हमारे बड़े में गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। इसे मैंने थोड़ी देर के लिए मीडियम आंच पर पका लिया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। ये बनकर एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। आप इसे किसी भी चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ या फिर जो हमने इसमें स्टफिंग डाली है उस सॉस के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। उसके साथ भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मैंने एक मिर्ची को तोड़ लिया है। आप देख सकते हैं अंदर कितनी ज़्यादा चीज़ी स्टफिंग दिखाई दे रही है। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं गाइस। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे कहने पर एक बार ट्राई कीजिए और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने ट्राई किया तो आपकी रेसिपी कैसी बनी ये भी बताना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब तुरंत कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, जिससे कि जब भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।